मखाने की खेती स्थिर जल वाले क्षेतरों में की जाती है जिसका ओस्तन गहराई खेत पद्धती के लिए कम से कम एक फीट और तलाब पद्धती के लिए एक से डिढ़ मीटर उप्युक्त माना गया है मखाना की अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए केवाल या काली मिट्टी अधिक उप्युक्त होती है अक्सर देखा गया है कि पारंपरिक रूप से मखाना की खेती जलाशियों में ही की जाती है जहां वर्ष भर पानी जमा रहता है लेकिन किसान भाई आप ऐसे निचले जमीन का परियोग भी कर सकते हैं जहां पानी की गहराई एक से दो फीट और जलापूर्ती सुनिश्चित हो इस पध्धिती से मखाने की खेती के बाद आप पानी फल या सिंहाडा धान की खड़ी फसल में नवंबर के महीने में तीसी, मसूर, किराव, दालवाली मटर, चना, बकला और खेसारी जैसे इउटेरा फसलों की खेती कर आर्थिक लाब में बढ़ोतरी कर सकते हैं साथ ही निचली खेतों में मखाना की खेती करने से खरपतवार, रोग और कीटों पर भी नियंतरण आसानी से कर सकते हैं